बिस्मिल्ला इलरह्मान इलरहीम इस वीडियो नंबर 6 अबाउट पर्मुटेशन्स एंड कम्बिनेशन्स इस वीडियो में कोशिश की गई है कि आपके जो पराने वाले रोल्स हैं यानिके पिछली तीन चार वीडियो में जो रूल डिसकस हुए वो यहां तक आके रिपीट कर दिये जाएं यानिके जो चीजें आप रिकवर कर चुके हैं यह समझा जा रहा है कि बच्चे ने उतनी चीजें अंडरस्टैंड कर ली हुई हैं अब उनको अपलाई करते हुए यह क्वेस्टन तीन चार दिये जा रहे हैं ताके उनको मेमराइज किया जा सके फर्स्ट कुस्टन इस अपरिटिकलर ब्रैंड आफ शर्ट्स कमस इन 12 कलर्स कलर्स है जा मेल वर्जन एंड फीमेल वर्जन नबर थ्री थ्री टाइप्स के साइज़ में अवेलेबल है यानिके शार्ट और लार्ज एक्स्टा लार्ज इस वक्त टोटल कितने ऐसे आप्शन वर्ज होंगे कितने ये त्रीके की शर्ट्स बनाई जा सकती है हां जी अवेलेबल डेटा क्या है नमबर बन कलर्स नमबर टू साइस नमबर थ्री सेक्स हां जी कलर्स की तदाद 12 & Size की तदाद 3 & 6 की तदाद 2 यानिके मेल & फीमेल तो आपको product rule के मतावक वही data clear हो रहा है so total number of shirts which can be formed like this so it is 72 हाँ जी next question इसी चीज़ को continue करते हुए इनके एक formula हमने एक group की form में पढ़ा था कि अगर हमें 3, 4, 2 articles को एक जगा अकठा रखना हो या separate रखना हो तो फिर क्या होगा how many ways are there when 8 books are to be arranged on a shelf so that 3 particular books are always together not together तो हमने ये formula यूज किया था n-m plus 1 का factorial multiply by m का factorial n और m क्या है n total है जिनको यूज करना है m उन में से अकठे रखना चाहते है जो as a group चलने है तो इस हवाले से n की value यहां पर हो गई 8 क्योंके 8 books यूज करनी है उस में से 3 particular special हैं जो अकठी रखनी है तो total ways होगे as per routine n-m plus 1 का factorial multiply by m का factorial तो solution is there उसके बाद जब इस पार्ट को deal करना है not together तो इसमें एक option होगा total यानि के जब कोई restriction ना हो के कौन सी चीज अकठी है कौन सी separate है कोई अकठा आ रहा है या नहीं आ रहा in all किसी चीज की पबंदी जब नहीं है तो फिर 8 books हैं उसका solution 8 का factorial उनके कोई book के लिए भी आए लिकन part 1 में अभी हम पढ़ चुके हैं उन में से अगर 3 particular books को अकठा रखा जाए तो options ये हैं तो अकठे options, total options जो इनका difference होगा that will be separated यानि के उसमें वो तीन books अकठी नहीं आएगी another question जिसमें आपको वो repeated, non-repeated data या available candidates ये available candidates सामने यहाँ पर भी use किये 12 available colors 3 available sizes and 2 sexes तो इस तरह से यहाँ पर पहुचके वो ही चीज़ फिर repeat हो रही है एक ATM पर हमें different code words मिल रहे होते हैं चार डिजट हैं 8, 6, 3 and 1 यानि कि ये किसी परसन को ATM का code भूल गया है लेकिन इतना उसको पता है कि ये digit usable है ये use किये जा रहे हैं उसके number में लेकिन इनकी तरतीब की समझ नहीं है कि कौन सा digit किदर use हो रहा है 1 पहले है, 8 बाद में है तो हमें question है कि अगर हमें try करनी पड़े different options पे dealing करनी पड़े तो कितने code हमें लगाना पड़ेंगे जिससे हम फिर किसी ना किसी result पे पहुंँ जाएंगे correct code हमें मिल जाएगा कितनी दफ़ा ये try करना पड़ेगा how many possibilities are there for correct code ये देखिए one, two, three, four ये चार places ऐसी है जिनको हमने fill करना है first place को fill करने के लिए candidate available ये है इन चारों में से कोई एक fill करेगा इस place को तो availability होगी four अब देखिए जब अगली जगा पे जाना है तो बहाँ candidate टीन रह गए है क्योंकि इन में से किसी एक को तो हमने यहां use कर ले आया ना अब repeated non repeated का concept हमें clear वैसे ही हो गया कि जब use यही चार करने है तो understood है चार ही places है चार ही digit है एक ने एक जगा पे आना दूसरे ने दूसरी जगा पे आना है understood है ये repeat नी होने इसलिए जो दूसरी place fill होनी है आपको किसी तीन ने करनी है बाकी तीन बच गए फिर जो उसके बाद अगली place आनी है तो available अग दो है क्योंकि उन चारों में से दो जगा fill कर चुके हैं और जो last place बची वहाँ available एक एंडेट होगा जो चोथा बच गया तो इस तरह से places और ये होना चाहिए फिर अगली place fill होगी उसके बाद third place fill होगी और fourth place fill होगी ये end के जो words है आपको multiplication का sense समझा रहे हैं तो इस तरह से 24 ऐसे ways होंगे जिसमें try की जाएगी एक option यहाँ पर यह भी बताएगा कभी-कभी ऐसे होता है कि उस बंदे को ये बता है कि जो जब हम start करेंगे तो वहाँ 8 आएगा यानि कि last digit is 8 लिखते लिखते आफरी digit 8 होगा अगर हम इस last digit को 8 ही रखेंगे तो 8 means इसकी जगा तो 8 ने fill करने लिए है कितने kind 8 है इस जगा को fill करने के लिए अब word 8 को जड़ा mind में रखते हुए 8 नहीं लिखना candidate लिखने है जो यहाँ आने है उनकी तदाद 8 ही number है जब पता है कि last पे 8 आना है तो just 1 option है 8 ने यहाँ आना है single candidate है इस जगा को fill करने के लिए अगली जगा को fill करने के लिए क्योंकि 8 यहाँ आ चुका है तो बाकी को 3 बच गए इस प्लेस को fill करने के लिए कोई भी 3 अगली प्लेस को कोई भी 2 और last प्लेस को कोई भी एक इस तरह से six options होंगे अगर हमें एक word का पता चल जाए कि कहां से शुरू होना है यह last जो question number 4 है उसमें एक तो यह question number 2 की आपको sense बताई रही है पहले दो parts में इस लिए वो as it is खतम की जा रही है जस्ट तदाद वाइस a, b, c, d, e, f, g seven letters हैं उन में से g, f, c अकठे रखने हैं तो n7, m3 यही formula यूज़ करते हुए आपके पास output आगई दूसरा part g, f, c, not together तो as per routine total होगे seven factorial क्योंकि यह a से g तक seven है उन में से minus करने हैं यह जितने आपके पास अकठे आ रही हैं यह minus करेंगे तो आपको remaining result मिलेगा that is जिसमें यह separate आएंगे हाजी उसके बाद तीसरा part यह important चीज़ है यह नहीं होगी आपके लिए जो पिछला काम गुजर चुका जो जी एफ सी की है वो string आने चाहिए string का meaning है यह जी एफ और सी के word जगा ऐसे ही लेंगे छोड़े यह दर उदर शफर नहीं होगे यह इसी तरह एक sticker सा लगे लगेगा तो उस sticker को एक समझा गया बाकी places बच गई फोर चुँके A, B, C, D यह चाहर रह गए G, F, C का तो काम खतम हो गया इस तरतीब से उसने तो sticker बनके एक ऐसे आना है अब 1, 2, 3, 4, 5 एक प्लेस यह as a sticker आभी move होगा इसलिए total word होगे 5 factorial और इसी string को समझाने के लिए एक और example अगर A, B, C, D का sticker बना लिया जाए string बना लिया जाए ऐसे चार अकठे कर लिये है तो वो sticker यू move करेगा बाकी बचेंगे आपके पास सिर्फ यह तीन जगे एक sticker होगया तो मिलके 4 इस तरह से इसका solution होगया 4 का factorial यह दो बाते ही नहीं है बाकी पुराने वाले lecture रिपीट हुआ है इन्शाला अमीद है कि यहां तरक आपको यह complete understanding हो चुकी होगी और इस complete understanding के साथ हमारा अगला article शुरू हो जएगा that is about circular permutations तो उसमें फिर जो data ही हम पढ़ चुके हैं वो as it is इन बातों ने फिर से repeat होना है all about this permutation and combinations in a straight line that is linear permutations thank you very much